आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Define inheritance, give statements for various laws of inheritance. यहाँ पे पूछा गया है कि inheritance क्या होता है और उसके डिफरेंट लॉज क्या क्या है। तो बेसिकली inheritance जो है ये एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि जो कैरेक्टर्स होते हैं या फिर हम लोग कह सकते हैं कि जो जेनेटिक कंस्टिट्यूएंसी यानी जीन्स होते हैं वो पास ऑन होते हैं फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग, या फिर हम लोग कह सकते हैं कि पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग नहीं, one generation to the next भी हम लोग कह सकते हैं। तो जनरेशन आफ्टर जनरेशन जो ट्रेट्स पास होते हैं या फिर जो जीन्स पास होते हैं उसी स्ट्रक्चर को हम लोग inheritance के नाम से जानते हैं। अब जो वेरियस लॉज होते हैं वो एक्चुअल में दिया गया था बाय द साइंटिस्ट मेंडल, और उन्होंने inheritance के तीन लॉज बताए थे, जिसमें पहला है law of dominant. Law of dominant में मेंडल ने बताया था कि जो एलील या फिर हम लोग कह सकते हैं कि जो कैरेक्टर सबसे ज्यादा सुपीरियर होता है अबव द अदर, वही सुपीरियर कैरेक्टर जो है उनमें एबिलिटी रहता है टू शो ऑफ या फिर एक्सप्रेस इन अ पॉपुलेशन। तो यही जो एक्सप्रेसिव वैल्यू रहता है वो लॉ ऑफ डोमिनेंट में आता है, जहाँ पे सुपीरियर कैरेक्टर्स ही सिर्फ एक्सप्रेस होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल टी और टी, इसमें क्या होता है कि जो टॉल है यानी जो ग्रेटर या फिर कैपिटल टी है, यही क्या होता है, ये डोमिनेंट होने की वजह से ये खुद को एक्सप्रेस करते हैं ओवर द स्मॉल टी जो कि रिसेसिव है। नेक्स्ट टाइप ऑफ या फिर हम लोग कह सकते हैं कि नेक्स्ट जो लॉ ऑफ inheritance है वो आता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में। तो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में क्या होता है, तो ये एक वन काइंड ऑफ लॉ है जहां पे बोला जाता है कि जो एलील्स होते हैं या फिर हम लोग कह सकते हैं कि जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं वो क्या होता है, वो साथ में जुड़े हुए रहने के बावजूद जब गैमेट फॉर्मेशन होता है उसके पहले क्या होता है कि वो एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं, और यही सेपरेशन जो है वो क्या होता है, वो शो करता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे दो होमोलोगस क्रोमोसोम है जो कि एक ही धागे से अटका हुआ है, लेकिन जब गैमेट फॉर्मेशन होता है तो दोनों क्रोमोसोम जो है वो डिफरेंट डिफरेंट गैमेट्स में इस तरीके से चले जाते हैं। तो यही जो सेपरेशन होता है इसी को लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के नाम में बताया जाता है। थर्ड और लास्ट लॉ जो होता है उसको बोला जाता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। और लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट जो है ये एकदम से रिलेटेड है to the law of segregation, जहाँ पे क्या होता है कि यहाँ बोला जाता है कि जब गैमेट्स फॉर्म होते हैं तो वो लोग सेपरेट होने के बाद इंडिपेंडेंटली यानी बिना किसी के हेल्प के वो लोग खुद ही क्या कर सकते हैं कि अलग-अलग गैमेट्स को कंस्टिट्यूएंट कर सकते हैं। उनमें वो एबिलिटी रहता है कि वो अकेले ही अलग होके यानी सेपरेट होके न्यू गैमेट्स फॉर्म कर पाए। जैसे for example law of segregation में भी मैंने कहा कि गैमेट्स जो है वो सिस्टर होमोलोगस क्रोमोसोम्स में रहने के बावजूद भी जब गैमेट फॉर्मेशन होता है तो वो लोग अलग-अलग गैमेट्स को फॉर्म कर सकते हैं। तो यही होता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, जहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि जो एलील्स या फिर कैरेक्टर्स होते हैं वो एक्चुअल में इंडिपेंडेंट होते हैं फ्रॉम ईच अदर, साथ में रहने के बावजूद भी। तो यही हो जाता है तीन टाइप के लॉज और यही हो जाता है the process of inheritance.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।